अर्विंद केजरीवाल को CM पद से हटाने के लिए HC में नई याचिका शराब गोटाले में एडिया ने की थी ग्रफतारी अर्विंद केजरीवाल को मुखे मंदरी के पद से हटाने के लिए HC में नई याचिका दाखिल की गई इससे पहले गुरुबार को दिल्ली HC ने केजरीवाल को CM पद से हटाने वाली याचिका को खारिज कर दिया था याचिका को खारिज करते हुए हाई कोट ने कहा कि हमें राष्टपती या LG को कोई मारदर्शन नहीं देना है आवकारी गोटाले से जोड़े मनी लॉंटरिंग मामले में गिरफतार मुखे मंदरी अर्विंद केजरीवाल को पद से हटाने की मांग को लेकर दिल्ली हाई कोट में जनहित याचिका दायर की गई है याचिका करता हिंदू सेना के राष्टी अद्यक्ष विश्णू गुपता ने अपनी याचिका में मांग की है कि आदलत केंद्रिय, ग्रह मंत्राले और दिल्ली के मुखे सच्चिव को भारत के सम्विदान के प्राविथानों के अंसार दिल्ली सरकार के कामकाज के लिए सम्विदान की योजना को लागू करने का आदेश जारी करें पहले भी दाखिल हुई थी याचिका, उलेकने है कि हिंदू सेना के कथित राष्टी अद्यक्ष सोरजीत सिंग यादब ने भी केजरीवाल के इस्तीफे को लेकर जनहित याचिका दाखिल की थी, जिसे हाई कोट ने खारिश कर दिया था खास बाद यह है कि इससे पहले गुरुवार को केजरीवाल को सी एम पद से हटाने की मांगो लेकर दाएर जनहित याचिका को दिली हाई कोट ने खारिश कर दी थी, एक अप्रेल तक एडी रिमांट पर केजरीवाल, कारेबाहक मुखे न्यायदीश मनमुमन की अद्धिश पतनी ने संभला मोर्चा, उधर अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के बाद उनकी पतनी सुनिता केजरीवाल भी एक्टिव हो गई है, वह पार्टी को एक जुट बनाए रखने के लिए मैदान में उतर चुकी है, उम्मीद है कि 31 मार्च को वह पहली बार दिली के राम हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें